नमस्कार साथी, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों, आज की शुरुआत करते हैं। जैसे कि अपने सीरीज चल रही है क्वार्टर फोर रिजल्ट की, तो उसके अंदर आज वीएलएस का क्वार्टर फोर का रिजल्ट आया। तो रिजल्ट कैसा है, आगे का आउटकम कैसा रहने वाला है वीएलएस के अंदर, यानी कि Vishwaraj Sugar industry limited. तो कंपनी का ओवरव्यू पहले आपको कंपनी का ओवरव्यू दे देता हूँ। तो कंपनी किस सेगमेंट के, शुगर सेगमेंट के अंदर है और इसमें इसको हमने समय समय पर इसको हमने कवर भी किया है, ठीक है ना, Vishwaraj Sugar industry limited. तो चलिए कंपनी के बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो देखिए कंपनी शुगर सेगमेंट के साथ साथ विनेगर के अंदर है और नेचुरल अल्कोहल के अंदर है। विनेगर विनेगर ज़्यादातर कंपनी का विनेगर का काम है, ना कि एथेनॉल के अंदर काम करती है कंपनी, ठीक है ना। आपने देखा होगा कि शुगर शेयरों के अंदर तेज़ी देखने को मिली थी। तेज़ी की वजह उसके अंदर जो थर्ड फ्यूल की बात चली india के अंदर और जो इंटरनेशनल शुगर की डिमांड बढ़ी है, तो देखिए थर्ड फ्यूल को लेकर गवर्नमेंट चाहती है जल्दी जल्दी इसका निवारण करना चाहती है। तो इसीलिए गवर्नमेंट चाहती है कि जैसे तैसे करके थर्ड फ्यूल को लॉन्च किया जाए india के अंदर। और देख सकते हैं आप जैसे जैसे थर्ड फ्यूल के कोई भी अपडेट आती है तो उसके अंदर आपको जितने भी शुगर शेयरों की कंपनी उनमें तेज़ी देखने को मिलती है। बट Vishwaraj Sugar industry के अंदर क्यों नहीं मिलती है, इसकी यही वजह कि इसका ब्लेंडिंग जो है एथेनॉल के अंदर नहीं है, ये अल्कोहल बनाते विनेगर टाइप के प्रोडक्शन का काम करती है, शुगर सेगमेंट में तो है ही है। तो कंपनी के अंदर काफ़ी टाइम से एक टेरिटरी के अंदर शेयर फंसा हुआ है और काफ़ी गिरावट दिखा चुका है, अपने 52 लोग के आसपास जा चुका है शेयर। बट आज आया इसका रिजल्ट, तो आज थोड़ी सी उम्मीद देखते नजर आ रही है। उम्मीद कितनी बरकरार रहने वाली है, चलिए उन सब के बारे में बात करते हैं। प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो देखिए आज nine May nine ninth of May two thousand twenty two and अभी टाइम हो रहा है रात के बारह बज चुके हैं। तो देखिए रिजल्ट तो आज ही आया, ठीक है। रिजल्ट आया था इसका, यानी कि साढ़े ग्यारह बजे बोर्ड ऑफ मीटिंग हुई थी और एक बजे ख़त्म हुई, तो डेढ़ बजे पूरी अपडेशन देखने को मिल चुकी है। बाकी रिजल्ट में किसी भी तरह का कोई डिविडेंड डील देखने को नहीं मिल रही है। तो अब समझते हैं इसके क्वार्टर फोर के रिजल्ट कैसा रहा। तो देखिए इनकी अर्निंग्स देखते हैं, वो अर्निंग्स इनके लैक्स के अंदर है। थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके समझते हैं इनकी अर्निंग कैसे रही। तो हम आ गए स्कैनर के साइड पे, तो कंपनी nse bse दोनों पर रजिस्टर्ड है। तो आज की डेट में कंपनी का मार्केट कैप है तीन सौ बानवे करोड़ रुपए का। stock पी चल रहा है इसका सिक्स पॉइंट फिफ्टी वन का। stock आर ओ सी इसका चल रहा है बारह पॉइंट सेवन परसेंट का। बुक वैल्यू इसके पंद्रह रुपये की है। रिटर्न ऑफ इक्विटी शेयर ने अभी तक दिया आपको तेईस पॉइंट सात परसेंट का। डिविडेंड अभी तक कंपनी ने डिविडेंड दिया है जीरो पॉइंट नाइन्टी सिक्स परसेंट का। फेस वैल्यू इसका दो रुपये का है। देखिए कंपनी की जो कंपाउंडिंग एनुअल ग्रोथ रेट है पाँच साल की, वो 58.10 परसेंट है। यह भी काफ़ी अच्छी देखने को मिल रही है। तो हम बात करें इसके क्वार्टर फोर के रिजल्ट की, तो देखिए मार्च 2022 इस क्वार्टर में कंपनी की सेल हुई है एक सौ इकतीस करोड़ रुपए की, एक्सपेंस हुआ इनका छियानवे करोड़ रुपए का और ऑपरेशन प्रॉफिट निकल के आया पैंतीस करोड़ रुपए का।
अदर अदर इनकम कुछ है नहीं इनके, तो इसके लिए नेट प्रॉफिट भी इनका है 35 करोड़ रुपए का। अर्निंग पर शेयर की बात करते हैं तो 1.89 का अर्निंग पर शेयर इस क्वार्टर में आया है। तो लास्ट क्वार्टर से कंपेरिजन करें दिसंबर 2021 थर्ड क्यू थ्री से, देखिए लास्ट क्वार्टर सेल थी 133 करोड़, वो घट के हुई है 131 करोड़। ऑपरेशन प्रॉफिट हमारा 44 करोड़ था, वो घट के हुआ 35 करोड़। नेट प्रॉफिट हमारा उनतीस करोड़ था, वो बढ़ के हुआ पैंतीस करोड़। साथ ही साथ अर्निंग पर शेयर की बात करते हैं 1.57 से बढ़ के हुआ है 1.89। तो आप देख सकते हैं सेल में कमी है, ऑपरेशन प्रॉफिट में कमी है quarter quarter wise, but year year wise sorry net profit और अर्निंग पर शेयर के अंदर बड़ा देखने को मिल रही है हमारे को छः सात परसेंट की, ये काफ़ी अच्छा इजाफा देखने को मिल रहा है। आप देख सकते हैं उनतीस करोड़ से बढ़ के हुआ है पैंतीस करोड़, अर्निंग पर शेयर 1.57 से बढ़ के हुआ 1.89। अब ईयर ईयर वाइज कंपेरिजन के अंदर लास्ट ईयर सेल थी एक सौ बासठ करोड़, वो घट के हुई एक सौ इकतीस करोड़, और ऑपरेशन प्रॉफिट हमारा 20 करोड़ था, वो घट बढ़ के हुआ है 35 करोड़, और नेट प्रॉफिट हमारा 4 करोड़ था, वो बढ़ के हुआ है पैंतीस करोड़ रुपए का। अर्निंग पर शेयर हमारा जीरो पॉइंट उन्नीस था, वो बढ़ के हुआ जीरो पॉइंट एटी नाइन। तो आप देख सकते हैं सेल के अंदर तो क्वार्टर क्वार्टर वाइज ईयर वाइज कमी है, बट ईयर ईयर वाइज हमारा ऑपरेशन प्रॉफिट के अंदर पंद्रह परसेंट का इजाफा देखने को मिल रहा है बस, और नेट प्रॉफिट के हम हमारे को तीस परसेंट का इजाफा देखने को मिल रहा है। साथ ही साथ अर्निंग पर शेयर जो हमारा year year wise quarter quarter wise भी ग्रोथ देखने को मिल रही है। तो पॉजिटिव क्या है कि आप देख सकते हैं जो इस क्वार्टर मार्च 2022 क्वार्टर के अंदर जो नेट प्रॉफिट निकल के अर्निंग पर शेयर निकल के आए वो अभी तक का, यानी कि आप देख सकते हैं अभी तक का हाईएस्ट है दो साल के अंदर देख सकें जून 2019 क्वार्टर के अंदर देखेंगे तो घाटे में थी कंपनी, अब धीरे धीरे कंपनी मुनाफे में आ रही है और अच्छे खासे रेवेन्यू जनरेट कर रही है। तो आप देख सकते हो मुनाफे के साथ नेट प्रॉफिट जो 35 करोड़ है, यानी 2019 के बाद फर्स्ट फर्स्ट टाइम इतना हाईएस्ट नेट प्रॉफिट अर्न किया है कंपनी ने, और अर्निंग पर शेयर भी 1.89 अभी तक का हाईएस्ट दिखा रहा है दो साल के अंदर। तो कंपनी के अंदर ग्रोथ देखने को मिल रही है। अब इसकी शेयर होल्डिंग पैटर्न समझ लेते हैं। तो देखिए मार्च 2022 इस क्वार्टर में क्या हुआ था कि लास्ट क्वार्टर प्रमोटर की होल्डिंग थी इकतीस पॉइंट वो बानवे, वो बढ़ के हुए तैंतीस पॉइंट उनहत्तर। तो आप देख सकते हैं प्रमोटर अपनी होल्डिंग इंक्रीज करी है, मोटा मोटा ढाई परसेंट की इजाफा करा प्रमोटर ने। एक बहुत बड़ा इंडिकेशन इंडिकेशन है कि कंपनी के प्रमोटर उनको ट्रस्ट है कंपनी को, वो आगे ले जाएंगे और अच्छी परफॉर्मेंस करेगी आगे चल के। इसलिए कंपनी के प्रमोटर जब भी किसी भी कंपनी अपनी होल्डिंग बढ़ाते हैं, डिक्रीज करते हैं, उसका पूरा पूरा व्यू उसके business पे होता है कि प्रमोटर को पूरा पता होता है कंपनी का business सर्वाइव करेगी या नहीं करेगी, इसलिए वो इन्वेस्ट करते हैं। अगर नहीं करते तो अपनी होल्डिंग हटा लेते, निकाल लेते हैं। बट यहाँ पे क्या कंपनी के प्रमोटर अपनी होल्डिंग बढ़ाई है, ये पॉजिटिव न्यूज़ देखने को मिल रही है। एफ I S की होल्डिंग देखेंगे लास्ट क्वार्टर में टू पॉइंट छियासठ थी, वो घट के हुई है वन पॉइंट ट्वेंटी हुई है, और डी I S की होल्डिंग जीरो पॉइंट नाइन्टी सिक्स से घट के जीरो पॉइंट उनतालीस हुई है। बट यहाँ पे एक, एक पॉजिटिव टेरिटरी देखने को मिल रहा है कि गवर्नमेंट की होल्डिंग इस क्वार्टर में जीरो पॉइंट जीरो वन हो चुकी है। साथ ही साथ पब्लिक की होल्डिंग देखेंगे चौंसठ पॉइंट इकहत्तर। तो देखेंगे आपके प्रमोटर ने और गवर्नमेंट ने अपनी होल्डिंग इसके अंदर इंक्रीज करी, ये पॉजिटिव साइन देखने को मिला। बाकी कंपनी जो प्रॉफिट देखने को मिला अर्निंग पर शेयर और नेट प्रॉफिट में वो अल्टीमेट देखने को मिला, बट सेल में कमी है। देखिए रिजल्ट है अच्छे, ना खराब है ना बेकार है, बट रिजल्ट है अच्छे, क्योंकि काफ़ी टाइम से कंपनी लेवल में ट्रेड कर रहा है शेयर और काफ़ी गिरावट दिखा चुका है। कोई पॉजिटिव न्यूज़ देखने को नहीं मिली थी। लास्ट क्वार्टर में जो रिजल्ट था वो ख़राब देखने को मिले थे पिछले ईयर और क्वार्टर क्वार्टर वाइज, बट अब कंपनी का जो रिजल्ट देखने को मिल रहा है वो काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। तो देखेंगे हम रिजल्ट आने के बाद कैसा इसका trading सेशन वो समझते हैं, फिर आगे का कैसे रहने वाला वो समझते हैं। देखिए विश्वराज शुगर इंडस्ट्री मैंने गूगल पर ओपन कर रखा है, तो आज के दिन ये साढ़े चार परसेंट तेजी लगा के बंद हुआ। तो आज ये ओपन होता है उन्नीस रुपये नब्बे पैसे पे, हाई मारा इसने इक्कीस रुपये नब्बे पैसे का, इस लो मारा इसने आज के दिन उन्नीस रुपये पचपन पैसे का, फिफ्टी टू हाई इसका पैंतालीस रुपये अस्सी पैसे का, फिफ्टी टू लो है इसका उन्नीस रुपये चालीस पैसे का। तो फिफ्टी टू लो के आसपास जाके आज शेयर अप ट्रेंड की तरफ वापस गया है। तो पाँच दिन के अंदर अभी तक शेयर ने हमारे को जीरो पॉइंट अड़तालीस परसेंट रिटर्न दिया है। वन मंथ के अंदर साढ़े नौ, साढ़े छः परसेंट गिर चुका है। बाकी सिक्स मंथ के अंदर आपको देख सकते हैं साढ़े चौंतीस परसेंट गिर चुका है, यानी कि अच्छी खासी गिरावट दिखा चुका है छः महीने के अंदर। अगर छः महीने से आप इसे होल्ड कर रहे हैं तो हेड्स ऑफ यू, काफ़ी पेशेंस साथ अपने आपने इसे होल्ड किया, बट अब ये रिजल्ट का इंपैक्ट देखने वाले इसमें अब तेजी के बरकरार फिर से देखने को मिलेंगे। बाकी ईयर टू डेट के अंदर आप देखेंगे आप सोलह सौ, साढ़े सोलह परसेंट ये गिर चुका है। तो अब थोड़ा चार्ट पे समझते हैं। देखिए रिजल्ट का इंपैक्ट आपको देखने को मिल चुका है, प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिल चुकी है। देखिए रिजल्ट का इंपैक्ट थोड़ा ऊपर नीचे रहने वाला है क्योंकि रिजल्ट अच्छा है। अब रिजल्ट का इंपैक्ट आपको एक आध दिन देखने को मिलेगा। बाकी हडल है, आज शेयर के अंदर ट्रिपल टॉप बॉटम बन के शेयर ने फिर से अप ट्रेंड की तरफ दिखाया है। और कल के दिन शेयर के अंदर एक ड्रैगन फ्लाई डोजी बनी थी और आज के दिन इसमें एक इन्वर्टेड हैमर कैंडल बनी है। तो इसका मतलब है शेयर तेजी को दमखम तो दिखाया था, आज शेयर ऊपर की तरफ गया था, फिर इसमें प्रॉफिट बुकिंग है, शेयर वापस के नीचे की तरफ क्लोज हुआ है। तो आज इन्वर्टेड हैमर कैंडल तो बनी अच्छे खासे बार के साथ बनी है, अच्छे खासा फिलअप हुआ है इसके अंदर जो बार, तो अच्छी खासी डोजी बनाई है इसने आज इन्वर्टेड हैमर कैंडल की। बट ये कितना सस्टेन रहता है उसमें थोड़ा सा क्रिटिकल है, तो अगर आपके पास है तो होल्ड रखिए। अगर ये बाईस रुपये के ऊपर जाता तो इसमें नए लेवल देखने को मिलेंगे, पच्चीस का लेवल भी जल्दी ब्रेक करेगा। मुझे लगता है कि बाईस रुपये का लेवल ब्रेक करने में से थोड़ा सा समय लगेगा। रिजल्ट अच्छा है बट सेल में कमी देखने को मिली, ये एक नेगेटिव पॉइंट है। साथ ही साथ एफ आई डी एस की जो कमी है देखने को मिली, घटे उनकी होल्डिंग में जो डिक्रीज हुआ वो भी एक नेगेटिव पॉइंट है। देखिए नेगेटिव पॉइंट तो तीन तरह, बट पॉजिटिव पॉइंट भी अच्छे खासे देखने को मिले, जो कंपनी का मुनाफा देखने को वो अच्छा खासा देखने को मिल रहा है। तो अगर आपको क्या करना है, देखिए ये हर्डल बना हुआ है यहाँ पे एक बाईस रुपये पचास पैसे पे, अगर वो ब्रेक करके ऊपर की तरफ जाता है शेयर में तो और तेजी देखने में पच्चीस के लेवल भी इसमें जल्दी देखने को मिलेंगे। बट अगर आप इसमें चाहते हैं अभी भी इन्वेस्ट करना, क्योंकि अपने फिफ्टी टू लो के आसपास जा चुका है शेयर, अब यहाँ से अप ट्रेंडिंग की तरफ दिखाया क्योंकि ट्रिपल टॉप बॉटम बन चुका है शेयर के अंदर। तो ट्रिपल टॉप बॉटम जब भी किसी शेयर के अंदर चार्ट बनता है, पैटर्न बनता है, तो उसमें तेजी के दमखम फिर से देखने को मिलते हैं। जितनी गिरावट होती है वो हो चुकी है, तो आप इसमें उन्नीस रुपये के स्टॉप लॉस से अभी भी इसे फ्रेश बाइंग कर सकते हैं। अगर आपके पास है तो होल्ड रखिए। बाईस साढ़े बाईस का लेवल ब्रेक करेगा तो आपको पच्चीस के ऊपर भी इसमें जल्दी देखने को मिलेगा आपको। आई होप ये वीडियो आपकी यूजफुल हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.